हेलो गाइस तो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल एनिम टाइम पे। और गाइस अगर आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर जाकर कर दें। और अगर आपने पुराने एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो मेरे ही प्लेलिस्ट मेरे ही चैनल पे एक प्लेलिस्ट आपको बैटल थ्रू द हेवन नाम से मिल जाएगी। वहाँ पर आप जाकर आप पुराने एपिसोड्स देख सकते हो। तो शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा रहता है कि जियान के सामने फोर टियानजुन आ गए रहते हैं और इनकी फ़ाइट स्टार्ट होने वाली रहती है। अब आगे जियान भी इस फोर्थ टियानजुन के बढ़ते ऑरा को देखकर सीरियस हो जाता है। इस समय इसका ऑरा डाउजुन के पीक पर होता है और ये बानसेंग से थोड़ा कम होता है। हालाँकि इन दोनों लेवल में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। बहुत से लोग इसी लेवल पर पहुंचकर भी बानसेंग में एंटर नहीं कर पाते हैं और ये उनके ज़िंदगी का सबसे बड़ा रिग्रेट रह जाता है। ये लेवल जो डाउजुन नाइन स्टार के पीक से ऊपर और शेंग यानी डाउशेंग लेवल या बानसेंग लेवल से थोड़ा कम होता है। इसे सेंट्रल प्लेन में nine changes to turn Sheng कहते हैं। जबकि किसी वॉरियर की बॉडी डाउजू नाइन स्टार के पीक पर पहुँचने के बाद ये डाउकी एब्जॉर्ब नहीं कर सकती है और वो नाइन चेंज में एंटर कर जाता है इस दौरान। और अगर उसे अपनी डाउकी को इंक्रीज़ करना है तो उसे पहले अपने अंदर की जो डाउकी है उसको सप्रेस करना होगा, तभी वो बाहर की डाउकी को एब्जॉर्ब कर सकता है और अपनी नाइन चेंजेस में मतलब first change, second change, third change ऐसे आगे बढ़ सकता है। और इस चेंजेस के दौरान भी उसे काफ़ी मतलब समय या साल लग सकते हैं। इस समय जब इस समय एक वॉरियर को उसके अंदर की डाउकी को सप्रेस करना होता है और फोर्थ टियानजुन इस समय जब जियान से फाइट करने आया होता है तो वो वन पीक चेंज पर होता है। और जब इसने अपना ये कई लोगों का ब्लड एक्सप्लोड करा के जब एब्जॉर्ब कर लिया रहता है तो ये थर्ड चेंज पर पहुँच गया रहता है। इस ब्लड डेवोरिंग टेक्निक को फोर्थ टियानजुन रेयरली यूज़ करता था क्योंकि इसका बैकलेस काफ़ी ज़्यादा था। मतलब इस ब्लड डेवोरिंग टेक्निक को यूज़ करने के बाद किसी के भी बॉडी पर जो पड़ने वाला बुरा इफेक्ट होता है वो बहुत ज़्यादा था। इस टेक्निक को यूज़ करने के एक महीने बाद इसे कोई भी डाउ वांग लेवल का भी बंदा मार सकता था। फोर्थ टियानजुन के बॉडी से एक फ्राइटनिंग ब्लड कलर्ड फॉग चारों तरफ फैल गई होती है। ये आसमान में एक ब्लडी क्लाउड बना ली रहती है। जियान इस ब्लडी क्लाउड के फ्राइटनिंग एनर्जी को सेंस कर सकता था। इस अटैक को देखकर जियान अपने चारों ओर हेवनली फ्लेम को समन करता है। इन हेवनली फ्लेम्स के कारण आसपास का टेम्परेचर काफ़ी बढ़ गया रहता है। इसके बाद जियान एक फेक हेवनली फ्लेम निकालता है जिसका नाम लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग फ्लेम होता है। इसे जियान ने खुद ही रिफाइन किया रहता है, मतलब बनाया रहता है। और जियान अपना five ring expelling technique launch कर देता है। ये पांचों फ्लेम अलग-अलग स्पिरिट्स में ट्रांसफॉर्म हो गए रहते हैं।
गाइज, मैंने ये five ring expelling technique Wu Yao और जियान की फाइट के दौरान काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप उसे वहाँ पे जाकर देख सकते हो। ये पांचों फाइव, पांचों स्पिरिट्स जो रहती हैं एक मिस्टीरियस फॉर्मेशन बना लेती हैं और काफ़ी तेज़ी से रोटेट करने लगती हैं और ये फाइनली फाइव कलर्ड कॉयल में बदल जाते हैं जो 200 फीट के एरिया में फैला होता है। इस अटैक को देखकर फोर्थ टियानजुन एक कोल्ड स्नॉट देता है, मतलब एक ठंडी स्माइल या गुस्सा जो भी बोल लो आप। ये अपने मुंह से एक ब्लड पिलर ब्लडी क्लाउड की तरफ शूट कर देता है। इसे ये ब्लडी क्लाउड ब्रेक कर जाता है और एक दस हज़ार फीट का ब्लड पाम बनकर यहाँ से मतलब ब्लडी क्लाउड से निकलता है, जिसे देखकर सभी की आंखें शॉक में होती हैं। जियान भी इस अटैक को देखकर काफ़ी सीरियस हो गया रहता है और ये अटैक जियान की तरफ काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही होती है। इस अटैक को लॉन्च करने के बाद फोर्थ टियानजुन कहता है, देखो अब मैं तुम्हें मिट्टी में कैसे मिलाता हूँ। उसके इन शब्दों को सुनकर जियान उसे कोल्ड लुक देता है और अपना फाइव रिंग एक्सपेलिंग टेक्निक को उस ब्लडी पाम की तरफ लॉन्च कर देता है। ये दोनों अटैक भयंकर तरीके से टकराते हैं। इस समय तो मानो बादल भी मिट्टी में मिल जाए ऐसा प्रतीत हो रहा था। इन दोनों अटैक्स की टक्कर से हरिकेन मतलब एनर्जी हरिकेन बन गया होता है। ये इस एनर्जी हरिकेन को देखकर थोड़े पीछे ही आए रहते हैं, मतलब फोर्थ टियानजुन कि इनके पीछे जियान आ गया रहता है। फोर्थ टियानजुन के इस समय होश उड़ गए रहते हैं, वो जियान को सेंस भी नहीं कर पाए थे। जियान इनके शॉक्ड फेस को देखकर एक फेंट स्माइल देता है और अपना great heaven creation palm technique को इन पर लॉन्च कर देता है। ये फोर्थ टियानजुन इस अटैक को देखकर अपने बॉडी के ऊपर एक ब्लड थिक क्यूटिकल लेयर बना लेते हैं, मतलब ब्लड कलर का काफ़ी मोटा लेयर बना लेते हैं। जियान का हेवन क्रिएशन पाम इनसे वॉयलेंटली टकराता है। इस क्रिएशन पाम से एक आ, से इसके ब्लड क्यूटिकल डिफेंस में क्रैक आने लगता है। फाइनली इस अटैक के कारण फोर्थ टियानजुन काफ़ी पीछे ढकेल दिए गए रहते हैं और ये खून की उल्टी करने लगते हैं। जियान इस समय अपने फिनिक्स विंग्स यूज़ कर रहा होता है। इस समय अभी भी फोर्थ टियानजुन पीछे की तरफ जा ही रहे होते हैं, तभी जियान इनके पीछे प्रकट होता है। मतलब जो जियान ने इसके पहले जो great heaven creation palm attack किया था उसके कारण फोर्थ टियानजुन हवा में पीछे की तरफ जा रहे होते हैं और जियान उनके पीछे फिर से एक बार और प्रकट हो जाता है और अपने चारों हेवनली फ्लेम्स की मदद से एक ब्यूटीफुल फायर लोटस बना लेता है। इस फायर लोटस के फ्राइटनिंग एनर्जी को फील कर फोर्थ टियानजुन काफ़ी शौक था। जियान इस समय तक तीन अटैक्स इन पर किया होता है, मतलब ये जो फायर लोटस होता है ये तीसरा अटैक होता है और ये तीनों टियान क्लास डाउ टेक्निक होते हैं।
तो फोर्थ टियानजुन इन चीज़ों को देखकर अपने मन में कहता है, कोई आश्चर्य नहीं कि इस बंदे के हाथों हमारे हॉल ऑफ सोल्स के कई एक्सपर्ट्स मारे गए हैं। उसे भी अब रियलाइज़ हो जाता है कि ये जियान कितना पावरफुल है। इस समय तक फोर्थ टियानजुन काफ़ी रिग्रेट कर रहा होता है कि वो इस टास्क को एक्सेप्ट ही क्यों किया। जियान अपने फेरोसियस लोटस को फोर्थ टियानजुन के बॉडी से कोलाइड करा देता है। जैसे ही ये फायर लोटस फोर्थ टियानजुन के बॉडी से टकराता है, आसमान में चारों तरफ आग की लपटें फैल गई रहती हैं। इस फायर लोटस के फ्राइटनिंग टेम्परेचर के कारण हवा में मौजूद नमी भी सूख जाती है। इन आग की लपटों में से एक इंसान आग के गोले के समान बाहर निकलते हुए दिखता है। ये फोर्थ टियानजुन इस समय काफ़ी चीख रहा होता है। इस समय ये सुअर के गोश्त के समान दिख रहा होता है। ये फोर्थ टियानजुन अपने ही द्वारा बनाए गए सी ब्लड में जाकर गिरते हैं और ये पूरा सी ब्लड बबल्स के समान उबलने लगता है और थोड़े ही समय में सूख जाता है। जियान तुरंत ही इस होल के सामने प्रकट होता है। ये तुरंत ही पर्पल ब्राउन कलर फ्लेम से एक फायर पिलर इस होल की तरफ शूट कर देता है, जहाँ से फोर्थ टियानजुन की थोड़ी थोड़ी ऑरा फील हो रही होती है इसे। जियान इस समय फोर्थ टियानजुन को पूरी तरह से फिनिश करना चाहता था। इस अटैक को देखकर फोर्थ टियानजुन, जो इस समय पूरी तरह से खून से सना हुआ होता है, अपनी आंखें खोलता है। वो एक जेट टोकन निकालता है और इसे पटक कर तोड़ देता है, जितना भी उसके पास स्ट्रेंथ था। इस जेट टोकन के टूटते ही एक स्पेशल ब्लैक टनल प्रकट होता है और इस टनल में से एक सक्शन फोर्स निकलता है और जो फोर्थ टियानजुन को अपनी तरफ खींच के समा लेता है। जियान का अटैक जब तक यहाँ पहुँचता है तब तक ये फोर्थ टियानजुन यहाँ से भाग चुका रहता है। जियान इनके भागने के बाद एंग्जियस नहीं होता है, मतलब ज़्यादा चिंतित नहीं होता है। वो जानता था कि फोर्थ टियानजुन काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड है, वो फ्यूचर में ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो पाएगा क्योंकि उसको रिकवर करने में ही काफ़ी टाइम लग जाएगा। वहीं जियान फ्यूचर में और ज़्यादा स्ट्रांग होकर इसे आसानी से मार सकता है। जियान एक डीप ब्रेथ लेता है, वो भी अब तक काफ़ी एग्जॉस्ट हो चुका था। हालांकि इसके पास लगभग टियान क्लास की की मेथड होती है, यानी फ्लेम मंत्रा, पर इससे भी इसको अगर फुली रिकवर करना हो तो इसे काफ़ी टाइम लग सकता था, मतलब ये इतना ज़्यादा एग्जॉस्ट होता है। यान अलायंस से अब खतरा टल चुका था। जियान इसके बाद हवा में थोड़ा ऊपर आता है और वो देखता है कि अभी भी हॉल ऑफ सोल्स और प्रोफाउंड सेक्ट के कुछ एक्सपर्ट्स यान अलायंस से फाइट कर रहे होते हैं। वो अपनी उंगली के दसों टिपों पर, मतलब दसों उंगलियों पर एक फायर पिलर बनाता है और इनमें से कई सारे को ये इन पिलर्स के थ्रू रूथलेसली अटैक कर देता है। इसके बाद हॉल ऑफ सोल्स वाले इस सिचुएशन को भाग कर यहाँ से भाग जाते हैं।
जियान इस समय कई अलग अलग सेक्ट वालों को घेर लिया रहता है, जो हॉल ऑफ सोल्स के दबाव के कारण यहाँ आए होते हैं। जियान इनसे कहता है, अगर तुम सब यहाँ से जाना चाहते हो तो तुम्हें प्रोफाउंड सेक्ट के एक एक बंदे को मारना होगा। मतलब इनकी एक जान बचाने के लिए इन्हें प्रोफाउंड सेक्ट के एक बंदे को मारना होगा, तभी ये यहाँ से जा सकते थे। थोड़ी ही देर में प्रोफाउंड सेक्ट और इन छोटे सेक्ट्स में काफ़ी ज़्यादा फाइट भयंकर शुरू हो जाती है। ये फाइट लगभग दस मिनट तक चलती है और इस दौरान प्रोफाउंड सेक्ट के कई वॉरियर मारे जाते हैं या सीरियसली इंजर्ड हो जाते हैं और जो कुछ बचे खुचे रहते हैं वो यहाँ से भाग जाते हैं। अब ये कहा जा सकता है कि प्रोफाउंड सेक्ट लगभग फिनिश हो चुका है। अब यान अलायंस को इनसे फ्यूचर में कोई खतरा नहीं होता है। इसके बाद जियान फोर्ट्रेस के वॉल पर लौट आता है। इस समय यान अलायंस के सभी वॉरियर जियान की जय जयकार कर रहे होते हैं। काइलिन जियान की तरफ देखती है और एक फेंट स्माइल देती है और कहती है, तुम एक बार फिर लोन वॉरियर बन गए, लोन हीरो बन गए। जियान भी काइलिन को देखकर स्माइल देता है। तीनों हु एल्डर्स भी जियान की तारीफ करते हैं और कहते हैं, जूनियर पवेलियन चीफ लोगों की उम्मीद से भी कहीं ज़्यादा बेहतर निकले। इनकी आंखों में जियान के लिए एक अलग दर्जे की रिस्पेक्ट होती है। इसके बाद जियान इन तीसों एक्सपर्ट्स को जो कि जिनको कि ये सेंट्रल प्लेन से लाया होता है, इनसे कहता है कि मैं जब स्टार पवेलियन लौटूंगा तो आप सबको आपके वादे के अनुसार मैं जो आपको एट टायर्स की पिल देने का वादा किया हूँ सबको मिल जाएंगी। ये लोग कहते हैं हमें भरोसा है क्योंकि हमसे वादा याओ चेन यानी मास्टर याओ लाओ ने किया है, क्योंकि मास्टर याओ लाओ का सेंटर प्लेन्स में काफ़ी ज़्यादा नाम होता है। जायोली और जायोडिंग इस दौरान कुछ लोगों को बैटल फील्ड क्लीन करने के लिए भेज दिए रहते हैं। इस समय जियान का ध्यान लिटिल जायो जायो पर जाता है, जो काइलिन की गोद में होती है। वो इस समय फादरली लव से भरा होता है। इसके बाद जियान जायो जायो को काइलिन की गोद से लेकर उसे किस करने लगता है। तभी जियान का ध्यान जायो जायो के कंधे पर जाता है। इसके कंधे पर एक seven coloured heavenly swallowing python अपना स्नेक टोंग प्यार से जियान की तरफ बढ़ा रहा होता है। इस पाइथन को देखकर जियान भी सरप्राइज होता है। काइलिन बताती है कि ये पाइथन का सोल जायो जायो की बॉडी में पुनर्जन्म लिया है, क्योंकि गाइज अगर आपको याद होगा तो काइलिन शुरुआत में एक छोटे पाइथन के समान रहती है जिसे जियान अपना वो बीस्ट फ्लेम खिलाता रहता है। तो काइलिन जब पूरी तरह से इवॉल्व हो जाती है फिर भी ये जो हेवनली पाइथन रहता है उसकी सोल को पूरी तरह से डोमिनेट नहीं कर पाती है। तो जब काइलिन जायो जायो को जन्म देती है तो ये जो पाइथन का सोल रहता है जायो जायो के बॉडी में थोड़ा बहुत रहता है, जिसके कारण जायो जायो इसके स्ट्रेंथ को यूज़ कर सकती है। इसके कारण जायो जायो जन्म से ही डाउजोंग लेवल पर रहती है।
जियान कहता है ये पाइथन काफ़ी ताकतवर है और भविष्य में ये और ज़्यादा ताकत ताकतवर बनेगा, पर ये मेरी बेटी के लिए एक उधार लिया हुआ स्ट्रेंथ है। मेरी बेटी किसी दूसरे के स्ट्रेंथ के भरोसे नहीं रह सकती। जियान इस समय काफ़ी एक्साइटेड होता है। वो कहता है मैं जायो जायो को परफेक्ट ट्रेनिंग कंडीशन दूंगा, जायो जायो परफेक्ट होगी क्योंकि ये जियान की बेटी है, ऐसा वो बोलता है। जियान के एक्साइटमेंट को देखकर काइलिन के कोल्ड चेहरे पर भी एक समय के लिए जेंटलनेस आ जाता है। काइलिन अपने जान से भी ज़्यादा जायो जायो को प्यार करती थी। जियान को जायो जायो को इतने अच्छे से ट्रीट करता देख वो अंदर से काफ़ी खुश होती है। काइलिन कहती है कि जायो जायो की बॉडी कंडीशन जन्म से ही काफ़ी अच्छी है क्योंकि तुम्हारे सोल बोन ब्लड पिल के कारण ही ऐसा संभव हुआ है। क्योंकि जियान जब जियामा एम्पायर से काफ़ी दूर होता है, मतलब ब्लैक कॉर्नर रीजन में होता है, तभी ये सोल बोन ब्लड पिल लगभग टायर सेवन का लेवल मिडिल ग्रेड के आसपास का पिल रिफाइन करके अपने ब्रदर जायोली के हाथों इनको भिजवाया रहता है मेड्यूसा को, यानी काइलिन को। जियान की बात सुनकर एक आदमी जो इसके बगल में खड़ा होता है कहता है हेवनली सोल बोन पिल अच्छी है पर ठीक ठाक है ये पिल है, इससे भी बेहतर पिल्स हैं जैसे कि mysterious bodhisattva foundation building pill. ये ये एक सेवन टायर की पीक की पिल होती है और ये जायो जायो के लिए काफ़ी सुटेबल होगी, ऐसा वो आदमी कहता है। मैं इस पील को फोर्टी परसेंट चांस के साथ ही रिफाइन कर पाऊँगा, मतलब अगर मैं इस पील को रिफाइन करना चाहूँगा तो चालीस परसेंट चांस है कि मैं इसमें कामयाब हो जाऊँ। तो अलायंस चीफ जियान आपको ही ये रिफाइन करना होगा, ऐसा ये आदमी कहता है। जियान इस आदमी की तरफ देखता है, ये ग्रैंड मास्टर गुहे, पहले इनको पिल किंग गुहे कहा जाता था। गुहे इस समय यान अलायंस के मेडिसिनल हॉल के चीफ होते हैं। गुहे के आसपास दो तीन Alchemist होते हैं और इनकी आंखों में जियान के लिए रेस्पेक्ट तो होता है, पर ये एक अजीब एक्सप्रेशन जियान को दे रहे होते हैं क्योंकि जियान कई सालों से इस नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में आया ही नहीं रहता है। तो ये फिलहाल मतलब गुहे को ही अच्छा मानते थे। गुहे जियान से पास्ट में मेडिसिनल कंपटीशन में हार गया रहता है, तो इसे जियान से थोड़ी अंदर से चिढ़ तो थी, लेकिन फिर भी एक अच्छा आदमी था। ये इन सालों में काफ़ी टफ ट्रेनिंग करके टायर सेवन का हाई ग्रेड का Alchemist बन गया था। नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में इसके टक्कर का कोई नहीं रहता है। इसके पावर में इंक्रीज होने के कारण ये अब फिर से जियान से कंपटीशन रखने लगा था। हालांकि उसके अंदर कोई दुर्भावना नहीं होती है। इस समय इसे अपने टैलेंट पर काफ़ी गर्व होता है। इसके पीछे जो Alchemist खड़े थे ये भी टायर सिक्स के होते हैं। काइलिन जियान के कान में बोलती है कि यान अलायंस के ग्रोथ में पिल हॉल का काफ़ी योगदान है, इसलिए ये लोग अभी काफ़ी एरोगेंट हो गए हैं। इनमें से कुछ तो ऐसा भी कहते हैं कि पिल हॉल के बिना यान अलायंस चलेगा ही नहीं। पिल हॉल धीरे धीरे इंडिपेंडेंट भी बन चुका रहता है। पिल हॉल वाले मुझे इतना प्रेस्टीज नहीं देते क्योंकि मैं Alchemist नहीं हूँ, ऐसा काइलिन बताती है। और ये गुहे को ही सबसे ज़्यादा रेस्पेक्ट देते थे।
इसके बाद जियान समझ जाता है कि यान अलायंस में अभी यूनिटी नहीं है, मतलब गड़बड़ हो चुका है बहुत। इन पिल हॉल वालों को एरोगेंस ये बढ़ने नहीं दे सकता था, नहीं तो फ्यूचर में यान अलायंस के लिए कैंसर बन सकते थे। जियान गुहे और बाकी पिल हॉल एल्डर्स की तरफ देखता है और वो हंसता है और कहता है, मिस्टीरियस बोधिसत्व अच्छा है पर एक्सेप्ट एक्सेप्टेबल नहीं है। इसके बाद वो कहता है, क्या ग्रैंड मास्टर गुहे फर्स्ट स्टार्ट पिल के बारे में सुने हैं? ये फर्स्ट स्टार्ट पिल का नाम सुनकर गुहे के बाजू में खड़े एल्डर शॉक हो जाते हैं। ये कहते हैं, eight tier first start pill. गुहे भी अपनी शॉक्ड आंखों से जियान की तरफ देख रहा होता है। बाकी एल्डर्स जियान के बारे में सुने रहते हैं, पर ये गुहे को अपना एल्डर लीडर मानते थे और यान अलायंस का टॉप Alchemist भी मानते थे। जियान गुहे से कहता है कि पिल हॉल में कल आप सारे Alchemist को इकट्ठा कर लेना, मैं फर्स्ट स्टार्ट पिल रिफाइन करूँगा। ये बताता है कि टायर एट में पिल्स की क्वालिटी लाइटनिंग से डिसाइड की जाती है और जियान यहाँ पे जो अपनी फर्स्ट स्टार्ट पिल बनाने वाला होता है, इसमें फाइव कलर्ड लाइटनिंग का वो यूज़ करने वाला रहता है, मतलब फाइव कलर्ड लाइटनिंग सम्मन करेगा वो। गुहे भी जियान के इस इंडिकेशन को समझ गया रहता है कि पिल हॉल के एरोगेंस को, क्योंकि ये भी जानता था, पर ये अच्छा लीडर ना होने के कारण इन लोगों को अच्छे से मैनेज नहीं कर पाया रहता है। इधर सीन शिफ्ट होता है। काइलिन जियान को कहती है कि तुम इन Alchemist से काफ़ी रूडली बात कर रहे थे। जियान इस पर कहता है कि ये लोग काफ़ी एरोगेंट हो चुके हैं और मुझे इनको सबक सिखाना ही होगा। और इस दौरान जियान जायो जायो को अपनी गोद में लिया होता है और जियान कहता है कि मैं इन इनको सबक भी सिखा दूंगा और इसके साथ साथ ही मैं जायो जायो के लिए टायर एट की फर्स्ट स्टार्ट पिल भी रिफाइन कर लूँगा। वो कहता है कि अब समय हो गया है कि पिल हॉल को अच्छे से मैनेज किया जाए। इस समय जियान इन पिल हॉल वालों के एरोगेंस को देखकर काफ़ी गुस्सा था। काइलिन भी जियान के सीरियस चेहरे को देखकर हाँ में सर हिला देती है। काइलिन भी पिल हॉल वालों से खुश नहीं थी, पर वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। काइलिन बताती है कि कुछ टायर सेवन के Alchemist अभी हॉल में अभी हाल में ही पिल हॉल ज्वाइन किए हैं, पर ये काफ़ी एरोगेंट हैं और कभी-कभी तो ये पिल सेक्रेटली दूसरे क्लैंस को भी बेच देते हैं, पर इनको इसका कोई सबूत अब तक नहीं मिला रहता है। जियान की आंखें इस समय गुस्से से काफ़ी ज़्यादा लाल होती हैं। तो गाइस एपिसोड यहाँ पे समाप्त होता है और मैं ये बोलने वाला था कि इधर के जो कुछ एपिसोड्स हैं, मतलब मान के चलो आप छः सात, इसमें काफ़ी ज़्यादा फिलर्स हैं और फाइट्स ज़्यादा है नहीं, मतलब ज़्यादा क्या बिल्कुल ही नहीं है। तो अगर आप लोग कहो तो मैं इसमें थोड़े बहुत कट कर सकता हूँ ताकि आगे और अच्छा, मतलब जल्दी से अच्छे वाले एपिसोड्स पे जा सकूँ। तो आपके ऊपर है, आप comment में ज़रूर बता देना। Thank you.